You are a dog, तू कुत्ता है। One more time, you are rascal, तू कमीना है। तो दोस्तों यहाँ पर एक खास बात हुई जिसको आपको समझना है। कोई हमें डॉग कहता है तो उतना बुरा नहीं लगता, लेकिन कोई हमें एक कुत्ता कह दे तो शायद बात ज़्यादा बुरी लग गई हो। ठीक उसी तरह से अगर कोई आपको रास्कल कहता है तो बोलते इट्स ओके, लेकिन कोई कमीना कह देता है तो बिल्कुल दिल पे बात छुरे की तरह घुस जाता है। ठीक उसी तरह से कोई हमें एसोल कह दे तो इट्स ओके, लेकिन कोई हमें गांडू कह दे तो शायद हम मारपीट पे उतर आए। तो ऐसा क्यों हो रहा है? तो इसके पीछे रीज़न ये है कि ऑलरेडी हम एक लैंग्वेज सीख चुके हैं, उसके आधार पर हम इंग्लिश सीखने के लिए जा रहे हैं। मतलब इंग्लिश हमारे लिए लिंगुआ फ्रांका है, और लिंगुआ फ्रांका का मतलब होता है कि नेटिव लैंग्वेज को ध्यान में रखते हुए उसके ऊपर किसी लैंग्वेज को सीखना। तो ऑलरेडी हम हिंदी, तेलुगु, तमिल, बंगाली सीख चुके हैं। अब यहाँ पर हम जब इंग्लिश सीखने के लिए जाते हैं या कोई और भी लैंग्वेज, तो वहाँ पर हम सबसे बड़ी गलती करते हैं, इमोशंस को छोड़ देते हैं। तो दोस्तों लैंग्वेज की जरूरत हमें क्यों पड़ती है? हिंदी भी एक लैंग्वेज है, इंग्लिश भी लैंग्वेज है। तो language is used to communicate, to pass the message. तो यहां पर हम दोनों भाषाओं से मैसेज सेम पास कर रहे हैं, तू कुत्ता है और यू आर अ डॉग, दोनों का मैसेज एक है। लेकिन यहां पर दिक्कत यह है कि दो लोग गुलाब लेकर आए, दोनों सुंदर है, लेकिन एक में खुशबू नहीं है, आप उसको रिजेक्ट कर देते हो। ठीक यहां पर दोनों में मैसेज तो है बट इमोशन नहीं है। इमोशन इसलिए नहीं हो रहा है क्योंकि आप उसको फील नहीं कर पा रहे, और फील इसलिए नहीं कर पाए क्योंकि जब इसको आप सीखने का प्रयास किए तो आप केवल Grammar लगाते रह गए, इसके इमोशंस को आपने मार दिया। जब तक आप लैंग्वेज को, वर्ड्स को, उस सेंटेंस और फ्रेज के उसके मीनिंग को फील नहीं करेंगे तब तक आपको सीखने में तकलीफ होता रहेगा। आज के बाद से जब भी आप इंग्लिश सीखने का प्रयास करते हैं तो उस समय उसको फील करके बोलिए, उसमें जान डालिए, उसको महसूस करते हुए आप बोलने का प्रयास करें। इतना जल्दी आप सीखेंगे कि आप इसकी कल्पना नहीं कर सकते। और यहाँ पर सामने वाला जब आपके फीलिंग्स को पकड़ लेता है तो छोटी-मोटी गलतियां भी माफ हो जाता है। एक एग्जाम्पल के माध्यम से मैं आपको समझाने का प्रयास करता हूं कि किस तरह से हम इमोशनल इंग्लिश बोल सकते हैं। तो यहाँ पर एक कपल है, पूजा और रमेश, तो दोनों में झगड़ा चल रहा है। अब हो सकता है कि शायद दोनों में ब्रेकअप हो जाए। तो यहाँ पर रमेश क्या कहता है, Pooja, you were the person that whom I trusted a lot, I believed on you blindly, I did a lot of things for you, I fought against my family for you, but what I got, you ignored me, you just used me as like a dustbin. I think that this is the right time. I think you, you are not feeling comfortable. I think you should go your own way. I should, I'll go with my own way. So it's okay. Uh, it's final. Bye bye and tata. Okay, let's move on.
अब यहां पर देखिए, हमने जो बातें की वो बिल्कुल फ्लैट था। अब इसी में अगर रमेश इमोशंस डाल के बोलेगा तो कितना बेहतर होगा, शायद ऐसा बोल सकता है। कैसे? Pooja, you are the person that whom I believed blindly. You can't believe that I fought against my parents for you Pooja, but what you did, you just used me, you just consider me as like a dustbin. I gave you blood to save your life and you gave me blood on my eyes. Okay, if you are not feeling comfortable, I think you should go your own way and let me please go my own way. This is my final bye bye and tata. Bye bye. ठीक है, I am a bad actor, मैं उतनी अच्छी एक्टिंग नहीं करता, बट अगर आप शायद इस तरह से इमोशनली बात करें तो ये बेहतर हो पाएगा कि आप लैंग्वेज को कनेक्ट कर पाएंगे। अदरवाइज आप फ्लैट अगर आप बोलने का प्रयास करेंगे तो कहीं ना कहीं आप पिछड़ जाएंगे। तो जब कोई बच्चा भी कोई लैंग्वेज को सीखता है तो उसमें इमोशंस डाल के सीखता है, इसलिए जल्दी पकड़ पाता है। अंग्रेज का बच्चा भी अंग्रेजी सीखा होगा तो पहले इमोशंस को पकड़ा होगा, लेकिन हम इमोशंस को छोड़ देते हैं। तो आइए चलिए थोड़ा सा प्रैक्टिस करते हैं कि कैसे हम इमोशनली बोल सकते हैं। मान लीजिए खुशी से अगर हमको कुछ बोलना है, प्रैक्टिस करिए मेरे साथ। ओ wow, what a great shot, oh you are looking so beautiful, you are so nice person, wow what a great achievement, may God bless you, fantastic, fabulous. अब थोड़ा सा रिग्रेट वाला भी हम प्रैक्टिस कर लेते हैं। Sorry to hear the loss of your grandparents, sorry for the loss of your dog, sorry you were not selected J double E, better luck next time. तो आज के बाद से छोटे-छोटे इमोशनल इंग्लिश बोलने का प्रयास करें तो शायद आपकी इंग्लिश बेहतर हो पाएगी। तो होप सो इस छोटे से वीडियो में मैंने कोई खास बात आपको बता पाया। अगर आप तक मेरी मैसेज पहुंच पाए तो मैं समझता हूं कि मेरी मेहनत सफल हो पाई। तो thank you for watching this video, have a great day.